Hello everyone, welcome to Shiksha4Naukari. आज है 12 सितंबर, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे करंट अफेयर के जितने भी important questions हो सकते हैं वो इस सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। इस सेशन का जो आपको पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर देखने के लिए मिल जाएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, वहाँ से भी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो का जो पीडीएफ रहेगा हमारे करंट अफेयर 12 सितंबर का, वो वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए Shiksha4naukari को, जिसमें आप डेली डोज के रूप में करंट अफेयर के important questions को हम लोग डिस्कस करेंगे। आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं भाई। हाल ही में चर्चा में रहा ब्रैंकेड इन स्टॉर्म किस क्षेत्र और विषय से संबंधित है, ये आपको बताना है। तो ये देखिए ऑप्शन जो बी बोलता है ये कोविड-19 के संक्रमण से संबंधित है भाई। अब ब्रैंकेड इन स्टॉर्म है क्या, इसको जानते हैं। ये क्या है भाई, कोविड-19 में जो रिसर्च अमेरिकी साइंटिस्ट हैं उन्होंने रिसर्च किया, और कौन सी लेबोरेटरी में रिसर्च किया, उसका नाम है ORLNK। इस लेबोरेटरी O for क्या है, स्टैंड करता है यहाँ पे ओक, ठीक है, R for Ritz और N for national and L for laboratory. तो इस लेबोरेटरी में इस चीज़ के बारे में डिस्कस किया गया। ये कोविड-19 के संक्रमण को बताता है और इसको ब्रैंकेड इन स्टॉर्मिंग कहते हैं। अब ये इसमें स्पेशली होता क्या है, इसमें जो हमारे जो वेन्स होती हैं जो ब्लड को कैरी करने वाली होती है, तो इसका रक्तचाप बढ़ जाता है, यानी कि ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ हो जाता है। ब्लड प्रेशर इंक्रीज़ होने की वजह से इनका आकार में जो है वृद्धि हो जाती है और जो हमारे टिश्यूज़ होते हैं, बॉडी के जो टिश्यूज़ होते हैं उनके उसमें सूजन देखी जाती है, ठीक है। तो ये कौन से साइंटिस्ट ने बताया, जो ये हमारे अमेरिकन में जो स्थित लैब है वहाँ पर इस चीज़ की जो है स्टडी की गई और इसमें जो है मरीजों की जो हेल्थ है उसमें बहुत ज़्यादा गिरावट भी देखी गई। तो ये किसके रीज़न की वजह से हुआ, कोविड-19 के संक्रमण के संबंधित है। ये किसको क्या बोला जा रहा है, ब्रैंकेड इन स्टॉर्म कहा जा रहा है। क्लियर है भाई, बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन 2 बोलता है हाल ही में समाचारों में रहा वेबर प्रोटीनला क्या चीज़ है ये, इसके बारे में देखते हैं क्या है भाई वेबर प्रोटीनला। तो ये है भाई चींटी की एक प्रजाति। देखिए ऑप्शन नंबर 1 में जो रखा गया है, तो ये एक साइंटिफिक नेम है किस चीज़ का, जो चींटी की एक प्रजाति है उसका एक साइंटिफिक नेम है वेबर प्रोटीनिला। और ये कहाँ देखा गया भाई, ये गोवा में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है एक, जिसका नाम है नेत्रवली, ठीक है। कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात कर रहे हैं, नेत्रवली की। कहाँ पर स्थित है, गोवा में। और वहाँ पर क्या किस चीज़ की खोज की गई है भाई, देखिए इस चींटी की एक प्रजाति की खोज की गई है जिसकी स्पेसिफिकेशन क्या है भाई, कुछ इसकी विशेषता है उस चींटी की। ये 2.5 मीटर mm, not metre यार, 2.5 mm जो है लंबी चींटी की एक नई प्रजाति है ये, ठीक है। रेगुलर प्रजाति नहीं है, ये एक नई प्रजाति है। और इसका जो कलर होता है इस प्रजाति का, ये पीले नारंगी रंग का एक कलर होता है इस प्रजाति का। और इसका जो लैटिन नाम होता है वो है फ्लेमा, इसको आप ध्यान रखें, ये इसका लैटिन नाम है। और साइंटिफिक नेम आपको बता ही दिया है, जिसके नाम से ये क्वेश्चन हमने रेज किया है यहाँ पे, प्रोटीनिला फ्लेमा। इस चीज़ को आप भी जान सकते हैं, या फिर इसको ऑप्शन नंबर ए जो है ये चींटी की एक नई प्रजाति है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है इसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में 12 नई प्रजातियों की भी स्टडी की गई, उनके उनके बारे में देखा गया, ठीक है, जिससे पहले इन 12 प्रजातियों के बारे में पहले नहीं पता था। चलिए, तो ये रहा क्वेश्चन 2 के बारे में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 3 के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य भारत के गोवा राज्य में अवस्थित है? आपको बताना है कौन सा ऐसा अभ्यारण्य है जो भारत का जो स्टेट है हमारा गोवा उसमें स्थित है। पहला क्या है, नेत्रवली वन्यजीव अभ्यारण्य ये बोल रहे हैं। दूसरा बोल रहे हैं कोटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य। तीसरा बोला जा रहा है भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य। तो आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन सा जो है गोवा राज्य में स्थित है अभ्यारण्य, ये बताइए। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी बोलता है, यानी कि तीनों के तीनों जो अभ्यारण्य है ये कहाँ पर देखे जा रहे हैं, ये गोवा में देखे जा रहे हैं। तो नेत्रवली वन्यजीव अभ्यारण्य जिसके बारे में अभी हमने डिस्कस किया था, यहाँ पर एक चींटी की प्रजाति देखी गई है जो 2.5 mm लंबी है, ठीक है। और ये कौन से तट पर स्थित है गोवा के? भाई ये तालुका काली नदी के जो बेसिन होता है ना उसके पास स्थित है ये, ध्यान रखना। कौन सी नदी है इस अभ्यारण्य के पास में? जो काली नदी है उसके बेसिन पर स्थित है, यानी कि सुगम तालुका जिसके हम बोलते हैं, पूर्वी गोवा के पूर्वी तट पर आप इसको कह सकते हैं नेत्रवली वन्य जीव अभ्यारण्य। और ये क्या है भाई, उत्तर के भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य और दक्षिण में कोटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। तो अब आप ध्यान रखना, पूर्व में कौन सा स्थित है भाई, नेत्रवली है। और अगर हम बात करें उत्तर में तो ये है हमारे पास भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य। और अगर हम बात करें दक्षिण में कौन सा स्थित है, यानी कि गोवा के दक्षिण में कौन सा स्थित है, तो ये है हमारे पास कोटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। अब बात करें अगर हम कोटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य की, तो ये दक्षिणी गोवा के कोनाकाना तालुका पर स्थित है, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी भाई, कोटीगांव वन्यजीव अभ्यारण्य की इसकी स्थापना हुई थी 1968 में, तो ये आप ध्यान रखिएगा। बात करें महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य की, इसकी जो स्थापना हुई थी ये हुई थी 1969 में, तो इसका डेट भी आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछ लिया जाता है। और इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो यानी कि ये किस क्षेत्रफल में फैला हुआ है, किसकी बात कर रहे हैं हम, भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य की बात कर रहे हैं। तो ये 107 वर्ग किलोमीटर यानी कि स्क्वायर किलोमीटर एरिया में इसको ये फैला हुआ है। और 1978 में इसको राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल उद्यान जो है इसको घोषित कर दिया गया था। क्लियर है अभी। और ये यहाँ का जो मुख्य आकर्षण है ये दूध सागर जलप्रपात, क्लियर है, मांडवी नदी के पर स्थित है ये, इसको ऐसे भी बोल सकते हैं आप। तो इसकी स्पेसिफिकेशन हमने तीनों की देख ली है, कौन कौन कहाँ पर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि तीनों के तीनों ये गोवा में स्थित है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन 4 के साथ। सरोद पोर्ट के बारे में यहाँ पर पूछा गया। क्वेश्चन 4 तो बोलता है सरोद पोर्ट के से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है कि क्या सही है सरोद पोर्ट के बारे में। सरोद पोर्ट को भी जानेंगे भाई क्या है सरोद पोर्ट। तो पहला बोलते हैं केंद्रीय पोत परिवहन मंत्रालय के तहत इसकी स्थापना सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत की गई थी।
बी बोलता है इंडियन पोर्ट एसोसिएशन IPA और Indian private port and terminal association के सदस्य भी शामिल हैं। अब इन दोनों कथन में सरोद पोर्ट के बारे में से क्या सही है ये आपको बताना है। देखिए जो सरोद पोर्ट है, सरोद पोर्ट S stand करता है किस चीज़ के लिए? सोसाइटी, इसकी फुल फॉर्म देख लेते हैं, society for affordable redressal of dispute ports. तो ये कहलाता है विवादों के किफ़ायती समाधान के लिए समिति जो बनाई गई है उसको हम क्या बोलते हैं? सरोद पोर्ट बोलते हैं भाई। और इसकी स्थापना भी सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत 1860 में की गई थी। ध्यान देना, एक बार और रिपीट कर देता हूँ, विवादों के किफ़ायती समाधान के लिए जो समिति बनाई जाती है उसको हम क्या बोल रहे हैं? सरोद पोर्ट बोल रहे हैं। और इसकी स्थापना कब की गई है? 1860 में की गई है, यहाँ पर लिखा है। और कौन सी समिति के अंदर की गई है? अधिनियम के अंदर की गई है। सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई है। और इसका उद्देश्य क्या है? न्यायपूर्ण तरीके से विवादों का किफ़ायती एवं संबंधबद्ध स्थापना करना, यानी कि समाधान करना। ओके, तो आगे बढ़ते हैं, सरोद पोर्ट के बारे में कुछ और जानकारी लेते हैं अभी। जो सरोद पोर्ट है, इंडियन पोर्ट एसोसिएशन जिसको हम बोलते हैं IPA, है ना, या इंडियन प्राइवेट पोर्ट्स एवं टर्मिनल एसोसिएशन, ठीक है। तो इसके सदस्य भी इसमें शामिल होते हैं। तो ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट हमारे बिल्कुल सही हैं अबाउट सरोद पोर्ट। इंपॉर्टेंट है भाई क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फिफ्थ देखते हैं। निम्नलिखित में से भारत में किस किस देशों के साथ लॉजिस्टिक समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं, ये आपको बताना है भाई। पहला है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, दूसरा है ऑस्ट्रेलिया, तीसरा है जापान। अब ये देखना है कि किस देशों के साथ लॉजिस्टिक यानी कि जो ट्रांसपोर्टेशन में इस्तेमाल किया जाता है, तो भारत के जो कुछ समझौते हैं तो उनमें से कौन कौन से ऐसे देश हैं, तो ये तीनों के तीनों देश ऐसे हैं जिन पर लॉजिस्टिक समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं, यानी कि सिग्नेचर्स किए गए हैं, इंडिया के संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के साथ, ऑस्ट्रेलिया के साथ और जापान, तीनों के साथ। तो बात करें अगर 2016 में संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ लॉजिस्टिक समझौतों पर जो साइन किए गए हैं, तो वो जो आपका एसोसिएशन बना है उसका नाम है LEMON, इसको आप ध्यान रखिएगा, यानी कि logistic exchange memorandum of agreement, ठीक है। ये एक ऐसा एग्रीमेंट है जो संयुक्त राज्य अमेरिका में अमेरिका के साथ भारत ने 2016 में हुआ है, ठीक है। बात करें अगर हम ऑस्ट्रेलिया के साथ तो ये हुआ है 4 जून को, ध्यान रखिए 4 जून 2020 को रिसेंट हुआ है ऑस्ट्रेलिया के साथ। और इसको हम बोलते हैं आपूर्ति एवं सेवाओं के पारस्परिक प्रावधान, यानी कि MSLA। इस नियम को हम बोल रहे हैं, यानी कि जो समझौता हुआ है यह है ML, यानी कि म्यूचुअल लॉजिस्टिक सपोर्ट अरेंजमेंट इसको बोला जाता है MLSA को। और LEMOA को क्या बोला जा रहा है भाई, देखिए लॉजिस्टिक एक्सचेंज ऑफ मेमोरेंडम एवं एग्रीमेंट, ठीक है भाई। तीसरा जो हमारा बचा है वो है जापान। अब जापान के साथ जो समझौता हुआ है उसको भी हम क्या बोल रहे हैं, MLSA बोल रहे हैं, यानी कि ये भी एक एग्रीमेंट है आपूर्ति एवं सेवाओं के पारस्परिक प्रावधान के लिए, जो किसके साथ में किया गया है, जापान के साथ में किया गया है। और जो सशस्त्र बल होते हैं यानी कि जापान के साथ आत्मरक्षा बलों के मध्य आपूर्ति के लिए जो है इस समझौते का जो है लॉजिस्टिक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं भारत के साथ में। तो ये था इंपॉर्टेंट डेट्स। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के साथ। हाल ही में पहली बेंच पर भारतीय वायु सेना, जिसको बोल रहे हैं IAF, ठीक है भाई, तो कितने राफेल विमानों को औपचारिक रूप से शामिल किया गया? भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राफेल विमान के बारे में है। अब राफेल विमान क्या है भाई, ये आप देख लीजिए। अब ये है हमारा राफेल विमान और इसमें कहने कि कितने इंट्रोड्यूस किए गए फॉर्मली, कितने अभी विमान जो है औपचारिक रूप से शामिल किए गए हैं, तो ये किए गए हैं भाई 5, यानी कि 5 नंबर में इसको, यानी कि नंबर ऑफ जो विमान हैं वो 5 इंट्रोड्यूस किए गए हैं पहले बैच की अगर हम बात करें तो। और ये कैसा विमान है भाई, ये फाइटर जेट विमान है जो फॉर्मली इंट्रोड्यूस किया गया है किसमें, IAF में, यानी कि इंडियन एयर फोर्स में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। कौन सी डेट को किया गया है ये भी पूछ सकते हैं, 10 सितंबर 2020 को, यानी कि बिल्कुल रिसेंट का क्वेश्चन है ये। और एयरफोर्स कौन से स्टेशन पर इसको इंट्रोड्यूस किया गया है, ये अम्बाला, ये देख सकते हैं आप अम्बाला और राफेल विमान अम्बाला में। और इसकी जो स्पेसिफिकेशन की अगर हम बात करें तो जो राफेल विमान है इसकी जो टॉप स्पीड होती है तो वो है 1389 किलोमीटर्स, भैया इसकी टॉप स्पीड है 1389 किलोमीटर्स। और इसकी जो रेंज है वो है 3700 किलोमीटर और जो इसका वेट है that is 9979 kilogram. तो ये इसका वेट हुआ, ये इसकी रेंज हुई और ये हो गई इसकी टॉप स्पीड, ठीक है भाई। और ये कौन से अम्बाला में जो कौन से इसमें एयरफोर्स में इसको शामिल किया गया है, तो ये है हमारे पास air force 17 squadron golden arrow. तो ये कहाँ पर है, अम्बाला में है, वहाँ पर इसको शामिल किया गया है। कितने नंबर्स में शामिल किया गया है, ये 5 विमानों को शामिल किया गया है अभी औपचारिक रूप से। तो ये था हमारा ये क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं भाई क्वेश्चन नंबर 7 के साथ। भारत ने देशों के सशस्त्र बलों के बीच आपूर्ति और सेवाओं के पारस्परिक प्रावधान के लिए किस देश के साथ एक समझौते पर जो है हस्ताक्षर किए हैं? देखो आप इसका जवाब दे सकते हो क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी डिस्क्राइब भी कर दिया है प्रीवियस क्वेश्चन में। तो आपको बताना है कौन सा ऐसा देश है जिसके साथ भारत ने समझौतों पर, किस चीज़ के समझौते पर भाई, ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है। ये जो हमारे भारत ने सशस्त्र बल, जितने भी हमारे जो बल हैं उसकी आपूर्ति करने के लिए, ठीक है, किसके साथ में जो है समझौता किया है और किस देश के समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो 4 ऑप्शन है हमारे पास में। पहला ऑप्शन क्या बोल रहा है भाई, ये राइट आंसर है हमारे पास इसका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ये जो कौन सा देश है, ये जापान है। और जापान के साथ क्या किया गया, एग्रीमेंट किया गया है। किस चीज़ के रिगार्डिंग, भाई जितनी भी हमारी आर्म्ड फोर्सेस हैं इंडिया की और सेल्फ डिफेंस फोर्स हैं जो जापान की, उसके बीच में एक आपूर्ति बिठाने के लिए, और कब किया गया है ये? 9 सितंबर को किया गया। तो ये डेट भी याद रखिए, किसके साथ हुआ है भाई ये हुआ है भाई जापान के साथ में। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन 8 देखते हैं। भारत की पहली एकीकृत एयर एम्बुलेंस सेवा कोविड-19 के बीच चिकित्सा आपात स्थिति के लिए किस राज्य में शुरू की गई थी? कौन सा राज्य है भाई ये जहाँ पर पहली जो है एयर एम्बुलेंस सेवा जो है स्टार्ट की गई है? तो ये है भाई हमारा कर्नाटका। इसको बहुत ही अच्छे से आप ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी कर्नाटका को देख लेते हैं मैप के थ्रू। तो कर्नाटका की जो भाई कैपिटल है वो क्या है भाई? वो आपको पता है बेंगलुरु है कर्नाटका की कैपिटल। चीफ मिनिस्टर कौन है यहाँ के? ये है हमारे पास BS Yediyurappa, ठीक है। इन्होंने ही इनॉग्रेट किया था इंडिया के पहले जो जिसकी बात की जा रही है एयर एम्बुलेंस सेवा की बात की जा रही है कोविड-19 के लिए, जो ट्रांसपोर्ट करता है यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए जो भी क्रिटिकल केसेस होते हैं कोविड-19 के पेशेंट के। और ये कब किया गया है, कब इसका इनॉग्रेशन किया गया है? 8 सितंबर को इसका इनॉग्रेशन किया गया है। और कैपिटल आपको बताई दी है, कैपिटल है इसकी बेंगलुरु। और यहाँ पर कितने डिस्ट्रिक्ट हैं भाई? 30 डिस्ट्रिक्ट हैं बात करें अगर हम कर्नाटका की तो। और ये जो है साउथ इंडिया का सबसे लार्जेस्ट स्टेट भी है कर्नाटका, ये भी आप ध्यान रखना। और यहाँ पर जो ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है कन्नड़ जो है वो यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है। तो ये थी बात कर्नाटका के बारे में। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। रेटिंग एजेंसी, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं CRISL ने FY22 में कितने प्रतिशत पर भारत की GDP का अनुमान लगाया है? तो अब इसके बारे में देखते हैं भाई। सबसे पहले ये समझना है कि ये क्या है, CRISL क्या है। इसको हम बोलते हैं भाई credit rating information of India, ठीक है, यानी कि जो सिस्टम होता है, सर्विसेज होती हैं, credit rating information services of India. तो ये क्या बताता है भाई, जो शेयर मार्केट होता है वहाँ पे जो रेटिंग के बारे में बताता है, ठीक है। तो इसने भारत पर की जो GDP होती है, है ना, उसका कितने प्रतिशत का अनुमान लगाया है? तो ये जो अनुमान लगाया है ये है हमारे पास ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 10%। जो प्रोजेक्टेड इंडिया GDP का ग्रो है वो कितना लगाया है? 10%, ध्यान रखें इसको। अब ये इसके बारे में अगर हम बात करें, इसके CEO कौन है? CSISIL के, ठीक है। इसके CEO है हमारे पास आशु सुयाश, इनका पिक्चर आप देख सकते हैं, आशु सुयाश। ध्यान रखना CRISL यानी कि जो credit rating information system of India की अगर हम बात करें तो इसके जो CEO हैं ये है हमारे पास आशु सुयश। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। कितने प्रतिशत GDP का अनुमान लगाया है रिसेंट में इसने? 10%। किसकी GDP? India की GDP का। क्लियर है भाई? आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। दूसरी लॉन्च्ड किसान रेल ने जो दूसरी बार जो लॉन्च की गई है किसान रेल ट्रेन हाल ही में भारत के किस दक्षिण राज्य में शुरू की गई थी, ये आपको बताना है भाई। हाँ, तो ये है हमारे पास आंध्र प्रदेश, जहाँ पर ये शुरू की गई थी। कौन सी है ये? किसान रेल। और कौन सी स्कीम्स के अंतर्गत आ रही है? दूसरी है, यानी कि सेकंड टाइम इसको इंट्रोड्यूस किया गया है किसान रेल को। और कौन से स्टेट में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है? इसको किया गया है भाई, ध्यान रखें आप, जो ऑप्शन नंबर डी है, आंध्र प्रदेश में इसको शुरू किया गया है। सेकंड किसान रेल इसको बोला जा रहा है। साउथ इंडिया रीजन से इसको इनॉग्रेट किया गया है। कौन सी डेट में किया गया है? 9 सितंबर में किया गया है। तो इसको आप ध्यान रखना। कौन से डिस्ट्रिक्ट से किया गया है? अनंतपूर्णिमा डिस्ट्रिक्ट जिसको बोला जाता है, वहाँ से इसकी शुरुआत की गई है। और कहाँ पर है ये? आंध्र प्रदेश में है। और कहाँ तक जाएगा ये? नेशनल कैपिटल, यानी कि जो अपनी इंडिया की कैपिटल है दिल्ली तक, वहाँ तक जाएगा। और आंध्र प्रदेश की अगर हम बात करें, सीएम कौन है? YS Jagmohan Reddy, इनका पिक्चर आप देख सकते हैं। गवर्नर कौन है वहाँ पर? विश्वभूषण। तो ये, और डिस्ट्रिक्ट कितने हैं भाई अगर बात करें आंध्र प्रदेश की, तो ये है हमारे पास 13। और इसकी कैपिटल क्या है? विशाखापट्टनम। तो ये आप इसके बारे में, अब स्टेट के बारे में आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं पूछे जाते हैं आपसे, तो ये आप ध्यान रख सकते हैं। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। सेशन पसंद आया हो तो आप इन सोशल मीडिया हैंडल्स पर आप फॉलो कर सकते हैं, Shiksha4naukari को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी तरीके के डेली आपको सेशंस देखने के लिए मिलेंगे करंट अफेयर के लिए। मैं Abhishek Tyagi, thanks for watching the session, thank you very much.